हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल में। सो दोस्तों, जैसे कि पता है कि आपको कि NEET 2020 की जो Counselling है राउंड वन की, वो आज स्टार्ट हो चुकी है। तो इस राउंड में जो ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ अक्टूबर है, इसको आज स्टार्ट होनी थी, जो स्टार्ट हो चुकी है। सो दोस्तों, उसमें मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जब Counselling में आप फिलअप करते हो तो काफ़ी स्टूडेंट्स के डाउट आ रहा है कि मैं ये कॉलेज चूज़ कर रहा हूँ, इसकी फ़ीस, इसका बॉन्ड और इसकी हॉस्टल फ़ीस के बारे में क्या आपको इन्फॉर्मेशन दे सकते हो या नहीं, और क्या इस कॉलेज को मुझे प्रायोरिटी पे रखना है नहीं। तो इन सब चीज़ों का दोस्तों मैं आपकी वीडियो में डिस्कस करूंगा। तो मैं आपको खुद बताऊंगा कि कैसे आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके सारी डिटेल चेक करनी है और आपको खुद पता चलेगा कि जिसमें हम इंडिया के जितने भी कॉलेजेस हैं, सारे कॉलेज, चाहे उनकी वो कॉलेज फ़ीस हो या दोस्तों उसकी बॉन्ड की जितनी अमाउंट हो वो हो या उसकी हॉस्टल फ़ीस हो, उन सब चीज़ों को हम यहाँ पे वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों इसको बेसिकली इसके लिए करना क्या है कि जैसे कि आप अगर M C C dot N I C dot in की वेबसाइट पे जाओगे, ये ऑफिस की ऑफिशियल वेबसाइट है, तो उस पर आप जा सकते हो। उस पर जैसे आप जाओगे तो आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको जो एक ऑप्शन दिख रहा है पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूट, ये वाला ऑप्शन जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूट, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे दोस्तों, आपके सामने एक दूसरा पेज ओपन होगा स्क्रीन पे, जैसे कि मैं आपको इस पेज पे दिखा देता हूँ, जिसके अंदर आपको पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूट की सारी इन्फॉर्मेशन होगी। तो दोस्तों this will be the institute information of all the institute of NEET counselling. तो आप यहाँ पे देख सकते हो। तो अगर आपको ये देखना है कि इस कॉलेज के लिए मुझे अप्लाई करना है या नहीं करना, या इस कॉलेज में मुझे क्या है, तो अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको तीन कॉलम दिखाई दे रहे हैं। पहला इंस्टीट्यूट नेम, ये B D S, M B B S के लिए, दूसरा टैब बी डी एस के लिए है। तो जो बच्चे एम बी बी एस के लिए इंटरेस्टेड है वो इस टैब में जाएँ, जो बी डी एस के लिए है वो नंबर टू में जाएँ। तो जैसे एम बी बी एस का भी आपके सामने खुला हुआ है, तो आपको करना क्या है, ये नंबर ऑफ कॉलेजेस है, ये कॉलेज इंस्टीट्यूट्स के कोड है one zero one, one zero two, one zero three, ये आपके कोड्स है। तो आप इन कोड्स को वैसे सीरीज़ में रख लेना। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, व्यू वाले बटन पे क्लिक करना है। जो व्यू वाला बटन है यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप इसके साथ साथ आपको ये दिखा रहा है बॉन्ड स्टेटस, अगर किसी कॉलेज में कोई बॉन्ड है तो उसका यहाँ पे दिखाएगा शो बॉन्ड, इस पर क्लिक करेगा तो आपको बॉन्ड दिखाएगा। अगर आपको कॉलेज की पूरी डिटेल देखनी है तो आपको व्यू वाले बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप व्यू वाले बटन पर क्लिक करोगे दोस्तों, आपके सामने एक पेज ओपन होगा जिसके अंदर आपको सारी डिटेल होगी। जैसे कि इस कॉलेज का जो ये डिटेल है 2019 की डिटेल है, जिसमें सारी डिटेल होंगी। फ़ीस ऑलमोस्ट सब जगह सेम होती है। जैसे कि आपकी कॉलेज की फ़ीस क्या है, जैसे आप यहाँ पे मैं दिखा देना चाहता हूँ कि जैसे एनुअल फ़ीस क्या है ए I Q candidates के लिए। उसके बाद amount to be paid admission के टाइम आपको कितना पैसा पे करना है, इसमें मेल और फीमेल दोनों एडमिशन ले सकते हैं कि मंथली हॉस्टल की कितनी फ़ीस होगी ये आपके सामने स्क्रीन पे होगी। और एनुअल फीस डिडक्शन, अगर आप राउंड सेकंड और थर्ड राउंड में एग्जिट कर जाते हो तो आपकी फ़ीस में से कितना डिडक्शन होगा। और the amount of the fees to be reimburse in case of candidate resign during the counselling period, अगर Counselling के टाइम बच्चा अगर रिजाइन कर देता तो कितनी फ़ीस वापस होगी और कितनी फीस, जैसे कि जैसे है कि इस केस जैसे इस कॉलेज के लिए क्या है कि seventy nine thousand one hundred जो फीस है उसमें से क्या होगा कि अगर Counselling में आप एग्जिट कर जाते हो तो आपके पाँच हज़ार इक्यावन सौ रुपये कट जाएंगे और बाकी बचे हुए पैसे आपको रिफंड हो जाएंगे, ये यहाँ पे बता रखा है। तो ये सारी डिटेल दोस्तों आपके पास ये है और आपके साथ बताया कि किस टाइम तक रिफंडमेंट होगा। उसके अलावा कॉलेज की वेबसाइट क्या है, और आपको ये ये भी बता रखा है कि इस कॉलेज में कितनी इन्फॉर्मेशन में कितनी सीट किस जगह के लिए रिजर्व है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो अदर इन्फॉर्मेशन में लिखा हुआ out of one one four seat seven sixty seventeen seat will be allocated for all India quota and nineteen and the remaining ninety seven seats ten seat will be E W S quota remaining eighty seat eighty seven seat will be the various state quota के अंदर आएगी। तो उस कॉलेज के अंदर जितनी सीट की इन्फॉर्मेशन है वो मिलेगी आपको, कॉलेज की कॉन्टैक्ट डिटेल मिलेगी, डायरेक्टर कौन है, किससे आपको कॉन्टैक्ट करना है, अगर कॉलेज के बारे में और इन्फॉर्मेशन लेनी है, ये पूरी कॉन्टैक्ट मैट्रिक्स आपके सामने होगी। अगर उसके नीचे ये आपको सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देखने को मिलेगी। अगर दोस्तों आपको कॉलेज के कोड देखने हैं तो यहाँ देख सकते हो। अगर किसी कॉलेज में कोई बॉन्ड है, जैसे कि अगर आप देखोगे इन कॉलेजेस में कोई बॉन्ड नहीं है, बट जो एक पहला वाला कॉलेज है अंडमान निकोबार वाला, इसमें बॉन्ड है जो यहाँ पे शो बॉन्ड यहाँ पे दिखा रहा है। अगर आप शो बॉन्ड पे क्लिक करते हो तो आपको ये बॉन्ड की इन्फॉर्मेशन देगा कि बॉन्ड क्या है, वो डॉक्यूमेंट आपके सामने आएगा कि क्या बॉन्ड है, क्या डिटेल है। तो आप वो सारी चीज़ें बॉन्ड की जो बॉन्ड का जो सर्विस का डिटेल है कि कितना रुपया आपको भरना पड़ेगा अगर आप चीज़ों को कलेक्ट करते हो, तो ये सारी डिटेल दोस्तों आपको वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी। तो आप देख सकते हो ये एम बी बी एस की, अगर हम बी डी एस की बात करें तो ये बी डी एस के कॉलेज कोड है और उन कॉलेज कोड की किसी भी कॉलेज की कोई भी इन्फॉर्मेशन लेनी हो आपको सिर्फ इस व्यू बटन पे क्लिक करना है। This will give you the complete information. तो इंडिया में जितने भी कॉलेज हैं उनके कोड आप यहाँ पे नोट डाउन कर सकते हो, इससे आपको हेल्प रहेगी ए आई की काउंसलिंग में। तो ए आई की काउंसलिंग में कोड के हिसाब से जो मैं वीडियो है वो नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँगा, जिसमें आपको ये बताऊँगा कि आपको किस प्रकार से सारे कॉलेजेस की इन्फॉर्मेशन। तो दोस्तों यहाँ पे अगर हम देखें एम बी बी एस के ऑलमोस्ट सारे कॉलेजेस एम बी बी एस के जितने भी कॉलेज NEET 2020 में पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनकी सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे अवेलेबल है। उसी प्रकार दोस्तों अगर हम बी डी एस की बात करें तो बी डी एस के भी सारे कॉलेज की इन्फॉर्मेशन यहाँ पे अवेलेबल है जो कि ए आई Q counselling के हिसाब से पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो दोस्तों ये थी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता था। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे एक नई अपडेट के साथ।